नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका दोस्त Bhanu भार्गव और आप देख रहे हैं gk with bhanu चैनल। साथियों, आज के वीडियो में हम समझेंगे कक्षा 5वीं और 8वीं की लिखित परीक्षा में 60 अंक और प्रोजेक्ट के अंक 20 मिलेंगे। तो इस प्रकार से 80 अंक हुए, शेष जो 20 अंक की और आवश्यकता है उसे मिलाकर के 100 अंक होंगे। तो वो किस प्रकार से होंगे, इस वीडियो को आज हम शॉर्ट में ये समझ रहे हैं और इसका आदेश हम उस समय लेकर के आएंगे जब परीक्षा प्रारंभ होंगी, जब आप रिजल्ट बनाओगे तो उस समय आवश्यकता रहेगी। तो साथियों, इसे हम समझते हैं, जैसा कि दिया गया है 5वीं और 8वीं की परीक्षाएं को लेकर के स्थिति स्पष्ट हो चुकी है। अब राज्य शिक्षा केंद्र इन परीक्षाओं को संचालित करेगा। विद्यालयों को केंद्र की तरफ से दिशा निर्देश दिए गए हैं। दोनों कक्षाओं की वार्षिक परीक्षाओं में प्रत्येक विषय का पूर्णांक 80 का होगा। इसमें लिखित प्रश्न पत्र के 60 अंक और प्रोजेक्ट अंक का निर्धारित अंक 20 दिए गए। तो साथियों, जहां प्रोजेक्ट के साठ बीस अंक दिए जाएंगे और लिखित परीक्षा के 60 अंक रहेंगे, इस प्रकार से कुल पूर्णांक हो जाएगा 80 अंक का। वहीं दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए वैकल्पिक विषय संगीत व चित्रकला की लिखित एवं परीक्षा का पूर्णांक 40 अंक और प्रायोगिक परीक्षा 40 अंक की रहेगी। तो साथियों, जो दिव्यांग है उन छात्रों के लिए लिखित और जो प्रायोगिक परीक्षा रहेगी उसके 40-40 अंक रहेंगे और इस प्रकार से 80 अंक होंगे। अधिकारियों के मुताबिक परीक्षा फल निर्धारण के लिए अर्धवार्षिक परीक्षा का 20% अधिभार वार्षिक परीक्षा में जोड़ा जाएगा। तो साथियों, अर्धवार्षिक जो परीक्षा हुई थी उसमें 50 अंक की हुई थी और उसका 20% अधिभार, जैसे पाँच दस प्रतिशत हम अधिभार 5 अंक होंगे और दूसरा 20% तो इस प्रकार से 10 अंक, यानी अधिकतम 10 जो 20% जो वेटेज है वो देंगे, इस यानी टोटल 20% नंबर उसके आएंगे और इस प्रकार से ये 100% हो जाएगा। साथियों, यहाँ पर हम बता देना चाह रहे हैं, वार्षिक परीक्षा उत्तीर्ण होने के लिए प्रत्येक विषय की लिखित परीक्षा और प्रोजेक्ट के प्रोजेक्ट में मिलाकर के 33 अंक लाना होंगे। एकेडमिक कैलेंडर के मुताबिक प्रोजेक्ट का काम 28 फरवरी तक विद्यार्थियों को पूरा करना था। तो साथियों, यहाँ पर एक चीज़ और बड़ी निकल करके आ रहा है कि वार्षिक परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए प्रत्येक विषय की लिखित परीक्षा में परीक्षा और प्रोजेक्ट की के अंक मिलाकर के 33% लाना आवश्यक होगा, यानी प्रोजेक्ट के अंक और दोनों को अंक मिलाकर के 33% होना चाहिए। इसका हम हालांकि और विश्लेषण करेंगे इसके आदेश में। तो ये छात्रों के लिए अच्छी बात है, 33% जो पास मार्किंग है वह प्रोजेक्ट और जो लिखित परीक्षा दोनों के मिलाकर के होना चाहिए। साथियों, आगे देखते हैं, प्रोजेक्ट का काम 28 फरवरी तक विद्यार्थियों को पूरा करना था, लेकिन छात्र छात्राओं ने अभी तक प्रोजेक्ट की तैयारी नहीं की है। इस दिशा में केंद्र ने 2 से 3 दिन का में विद्यार्थियों को अपने प्रोजेक्ट स्कूल में जमा करने पर जोर दिया गया है। इनका मूल्यांकन भी तुरंत कक्षा अध्यापक को कराना होगा। तो साथियों, इस पर हम एक प्रॉपरली वीडियो लेकर के आ रहे हैं कि कब से कब तक यह प्रोजेक्ट पे जो 20 अंक के जो प्रोजेक्ट है तो उस पर कब से कब तक काम करना है और एक बड़ी खबर है। यहाँ पर शॉर्टकट में ये हमें मालूम चल गया है कि जो लिखित परीक्षा उसके अंक 20 नंबर के हैं और प्रोजेक्ट के लिखित परीक्षा के 60 अंक है, प्रोजेक्ट के 20 अंक है। इस प्रकार से 80 नंबर ये और जो 20% अधिभार जो दिया जाएगा वो 20 अंक का ये दिया जाएगा आपकी अर्धवार्षिक जो परीक्षा हुई थी उससे। तो अर्धवार्षिक परीक्षा में 50 अंक का जो लिखित थी और 50 अंक का आ, आपका प्रोजेक्ट के अंक थे। तो इस प्रकार से 100 था, 100% वह था, उसका 20% अधिभार इसमें दिया जाएगा। तो इस प्रकार से 100% होगा। तो साथियों इसी प्रकार से Shiksha Vibhag से संबंधित latest update के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगले अपडेटेड वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय मध्य।